अलो फ्रेंड्स जतिन कम निशन क्लास में आपका मोश्ट वेलकम फिर से आज अपन यहाँ पे मैं इसका जो टोपिक चब्रत अपना क्वाडिटिक एक्वेशन उसमें अपन इनिक्वल्टीज के बारा में पढ़ रहते तो इनिक्वल्टीज को सोल करने के मैंने आपको नियम लिखवा दिया हूँ अब उसके बाद अपनी हाँ पे जो सोल करने वाले हैं सोल करेंगे टाइप फ़स्ट याइन टाइप फ़स्ट में कौन सा आएगा सैकिंड में कहेगा टाइप फ़ॉर्थ में डबल इनिक्वल्टीज को कैसे सोल करते हैं यानि फैक्टोराइज कैसे क करते हैं कि तो सब यहां पर देखने वाले अपन टाइम को नावेश करते हैं मेरी आपसे यहीं उमेद है यदि आप वीडियो गों देख रहे है तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब करें एंड वीडियो जाला-जाला सेर करें ठीक है मानि इनउक्वालेटीज टोपिक चल र तैप फर्स्ट है कि एक्स्प्रेशन बिच कैन नोट एक्सप्रेशन विच कैन नॉट जिस एक्स एक्सप्रेशन के फैक्टर नहीं हो सकते उसके अपन किस टाइप से उसकी जो इनिक्विल्टी चाती है उसको किस टाइप से फोल करते हैं तो आपन सीधा एक्जांबल से यहां पर सोल करते हैं एक्जांबल दियो है एक्स स्कॉरेट प्लस एक्स प्लस वन ग्रेटर दें जी यहां पर एक्स सी वैल्यू कुछ भी रखके चेक कर सकते हो आप मैंने तो रखके चेक कर लिए मैंने यह यहां पर कॉंसरम 20 वैयर रखके चाहें किया है जभी मैंने एक्जांबल आपको दिया है तो अपने यहां पर यानि एक्स ब्लोक्स टू आ लेंगे 4R branch to यानि y branch to 4R x branch to R यह बात एम में सबसे ही बात है ये Y दा होगा है यानि कोई f of x दिनाल रहा है तो f of x यह दिय दिया है तो यह इनिटल्टीज के बारे हम बोल रहा है तो यह पर x कमान क्या आने वाला है कि y कमान यहां पहरा हमेशा positive आएगा इसी स्कुर्ण ब्लस एक्स को अब बाद से लिख दें कि एक स्कुर्राया प्लस प्लस वन इसलें जीरो तो इसके जोस्दिसे हो वह ने वाला है कद्दू जिसे लिएक फाहीं बोलते हैं तो अपना ये एक एक जापल हुआ अब अपन देखते हैं नेक्स एग्जाम्पल नेक्स एग्जाम्पल है आपर 3X स्क्वाइर माइनस 7X प्लस 6 ग्रेटर देज जीरो अब मैंने आपको एक बात रही ती यह पोजेटिव एंड डी नेगेटिव हो तो वहाँ पे जो एक्सप्रेशन की वैल्यू आएगी होगा है तो हपर यहां पे देख लेते हैं यहां पर पॉलीटिव है धिग्मान यहां पर चेक करते हैं द भी स्कॉर्वाइर मैनस 4 इसली कि मीनचाश माइनस 4 इन्टू 6 इन्टू 3 ये यहां डी यहां पर नेगेटिव तो डी नेगेटिव एपोजितिव इसका मतलब वो जो एक्स्प्रेस्ट होगा वो आलवेज पोजिटिव होने वाला है तो यहां पर वाई आलवेज पोजिटिव 4R X-Bolans to R इसका मतलब होता है 4R लिख सकते हो आप 4R इसका मतलब होता है belongs to अब अपनि यहां पर दो एक्जामपल यहां पर शोर कर लिए हैं इसके फैक्टर देखते हैं इसको भी इसी वेस पर देखते हैं यह मैठोड आपको कोई नहीं बताने वागा है आपको इसे factor करेंगे ये करेंगे तो मैं तो आपको एक simple सा मैठोड बता है यदि आपको समझ में है तो अच्छी बात है यदि नहीं समझ में है तो प्लीज मुझे comment box को बता है यहाँ पर ए जो है positive है अब डी की value चेह कर लेते हैं बी स्क्राइब माइनस 4 इसी बी स्क्राइब 9 माइनस 4 इंटो 4 इंटो 1 तो यहाँ पर डी बी नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब यह बात एक्दम सही है तो इसका मतलब यहाँ पर आरो और आरोने वाला है कि वाई आलवेज पोडिटिव फोर आर एक्स ब्रॉंग फ्रू आर ठीए यह भी यहाँ पर सही बात है अब अपन जो नेक्स टाइब देख रहें नेक्स टाइब क्या है कि ऐक्ष्प्रेशन कें बेफ टैक्टोडॉर आई इस एक्ष्प्रिशन के टैक्टोडाई होते हैं तो उसके अपन देखते हैं किस टैकस ताइब से सोल करते मैं मैंने आज से chemistry class भी start कर चुका हम और मैंने एक video डाल भी दिया है प्लीज आप उसे जरूर देखें यह टाइप second होगा टाइप second ठीक है टाइप second है जिसे expression के factorize हो सके तो expression can be factorized ठीक है तो इसमें factorized दो आले examples देखते हैं तो इसमें भी rule होते हैं काफी तो पहला rule होगा पहला rule क्या है कि जो x का coefficient है fact step मैं पहले एक बाद इंग्लिश में बोल देता हूँ क्योंकि मैं तो हिंदी वीडियम से हो आपको हिंदी बताऊँगा factorize इन्हें linear as four are as possible यानि जितना जो possible हो उसो अपन linear expression में व्यक्ट दरेंगे linear expression क्या बताएदा मैंने linear expression बताएदा मैंने x plus 1 हो गया 2x plus 1 हो गया 3x plus 1 हो गया 4x plus 2 हो गया इस टाइप दी तो expression जिसमें x से पावर 1 हाती है वो होते है linear expression ठीक है यह बात आपको दुबादा से रवाट लागी होगी तो इस टाइप से अपन उसको ग्रेट करते हैं तो आप इंग्लिश में फर्ष्ट इस्टेप बोल सकते हैं इसको इस्टेप की factorize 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 in linear as for is in linear as for possible तो ठीक है यह बात आपने नोट कर ली और इस टेप जो सेकिंड होगा इस टेप सेकिंड अपनको दिया हुआ है कि मैं coefficient of x as 1 in linear y multiply and divide y appropriate number यानि एक ऐसे नमबर से यानि जो factorize दिया हुआ है उसमें इसको बनाना है चाहिए उसमें गुणा करें या डिवाइड करें तो आपको उसको भी लिख सकते हो गुणा या डिवाइड दरके मैं कोफिशेंट ओफ एक्स ये जिक्त एक्स और एक्स जिक्त एक्स एक्स एज वन थीख रादा रहना है इन आल लीनियर पाई मुल्टिप्लाई यह तो थोड़ा speed से लिख सकते हैं, multiply and divide by and divide by appropriate number, ठीक है, अब तो step थाड़े है, इसको खड़ जा हो रहा है, मैं 0s of linear on number line, जो जैसे x minus 1 आगा है, तो इसको 0 के equal करके, यह x बड़ा और 1 आगा हैगा, तो इसे number line पे डाल के अपन उसे, जो positive negative sign से भी solve कर सकते हैं, और एक तरम वाला method है, वो भी, उससे भी solve कर सकते हैं, तो आपको मैं 2 method बताओंगा, प्लीज इस जोप को अच्छा लगा है, वो योज़ कर सकते हो, mac 0s of linear expression on a number line, ठीक है, उसके बाद जो step 4 है, step 4 क्या है student, step 4 है, given sign of to respective area on number line, तो मैं आपको बताओंगा, क्या होता है, given sign of respective area of a number line, ठीक है, number line, यह number है, sorry, number line, और जो step 5 है, एगर आप step यह सारे step इवाद समझ लो, आपको जब मैं एक्जांब कर रहा है, आप सारे clear हो जाएंगे, according to inequalities, अब इस्टे 5 है, according to inequalities, इक्वलिटीज, एरिया, इनिक्वलिटीज, स्लेक्ट इंटर्वल, जो की अपन देखेंगे, एक एग्जांपल में, कि किस टाइप से अपन इंटर्वल को स्लेक्ट करते हैं, कि भाई, इसमें positive होगा, इसमें negative होगा, तो सब वो अपन यहाँ पे सीखने वाले intervals है, सोरी है, ठीक है, तो आपने 5 note, यह 5 step यहाँ पे note कर लिए होगे, तो अगर आपको वीडियो अच्छा ना रहा हो, प्लीज, ज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ तो एक्जामपल है इसका पहला, एक्जामपल देख लेता हूँ है, एक्जामपल है 1-x, 1-x इंटो x-3 इंटो x-5, इस greater than 0 ठीक है, तो greater than 0 है, इसका मतलब मैंने आपको सबसे पहले एक बात बनाई थी, कि जो पैना इस टेप था कि सब के जो फैक्टर है यानि तो फैक्टर पोसीवल फैक्टर है यहाँ पर यानि फोक्स पोसीवल फैक्टर होगे और दूसरी बात थी, कि x का कोफिसेंट पोजिक्टिव बनाना है, पोजिक्टिव यानि एक बनाना है, तो यहाँ पर एक बनान तो यह जाएगा X-1, X-1 जैसे ही अपन लिखे तो यहाँ पर X-2 इंटो X-3, X-5 जैसे ही अपन 5 यह लिखे X-1 तो यह डेफिनेटली यह साइन चेंज होगा, डेफिनेटली यह साइन चेंज होगा, उसके बाद अपने इसको देखने वाल है, अब X अब जी रोज के एकवल क करना है, च्ड़ imesi यह था, 1 हो गया है, इसको दीरो backwards 1986 करें तो मा-ईनस2, यह होगאל यह वाल है 3 और यह होगए minus 5 उसके बाद मेली बनार कि डेओं करना है तो नम्मर लाइन 11 हो गए यहाँ पे 3 हो गाँ यह वाँ माइनस 2 और यह गपर बाउल सकंसे तो सबस्ते पहले पोजिटीव से स्टार्ट करो, पोजिटीव, नेगेटीव, पोजिटीव, पोजिटीव, अपनको यहां पर क्या पार्ट लेना है? नेगेटीव, तो नेगेटीव यहां से क्या बाण्याल है? ड्र मृइनस टू यूनियन यह और इसका आशर अब आपने JUST होगा next method बगाई तो मैंने आपको method next method है जो की तरंग वहाला method है वो ये ला ये मैंने तरंग डाल लिये तरंग मैं क्या होता है जो उब रवाले जो इनको गट होते हैं ठीक है गर्थ होते हैं तो यह उपर वाले तो होंगे positive और नीच वाले होंगे negative तो यह negative यह negative आमसर भी negative में यही आ रहा है तो यह एकड़म सही बात हैं मैं तो किसी method से करता हूँ तरंग वाले से आपको जो अच्छा लगे वो आप यहां पर use कर सकते हो मेरा यह गयना है कि आप भी तरंग वाले से ही करें क्योंकि इससे काफी गलती नहीं होती है अब अपने इसमें next question देखते हैं next question क्या है और उसको solve करते हैं next question दिया हुए है x square greater than equal to minus 1 x square greater than equal to minus 1 यह वाल लेक्व बिलकुल फर्जी है यानि बिलकुल गल्स है क्योंकि x square जहां भी आजा है लिख लो आप एंडोट में square जहां भी आजा है वो always positive आने बाला है तो यह बाद x broke 3 आप फाई होने वाले कद्द होने आजा है तो यह example कद्दू सा होगा है आप next example यहां पर देख रहे है next example है x square minus x minus 6 x square minus x minus 6 x square plus 6 x greater than 0 तो यहां से अपन मैंने क्या बाला पहला याने possible factor बनाते है linear factor तो linear factor इससे क्या होगे x square minus 3 x plus 2 into minus 6 अब आप सोचें कि सर्फ बोल जल्दी कर रहे हैं सर्फ जल्दी इसले कर रहे हैं को भी इनकी काफ़ी practice हो शुकिए इससे बना दो होगे ठीक है तो और यहां से x common लिए x minus 3 into x यहां पे 2 common लिए into x minus 3 ठीक है तो यहां पे हो गया और यहां पे अगर x common लिए x plus 6 greater than 0 यहां से x plus 2 हो गया तो और यह हो गया x minus 3 x into x plus 6 अब यहां से इनको 0s के इक्वल कर दो जैसे 0s के इक्वल करें तो यहां से value ने बारी हो minus 2 यहां से 8 0 यहां से 3 यहांime ने बारी हो minus 6 तो यहां पे ठीक यह के यह रिदी हो आती है तो आपका जो next यहां पे method घारätzen क्व होगी तो वो भी देखेंगे तो यहां पे सीधा आपर value पूट कर सकते है यहांनि solution इसका नहीं सकते है plus minus plus minus plus तो फुलस minus plus minus plus चाहिए तो यहां से minus infinity to minus 6 x goes to union minus 2 to 0 union 3 से infinity यहां पे आगए फाइनल solution अब आपर next question देखे है अपने इसके ना देखे अपन टाइप ठाट देखते हैं उसमें भी दो कुछिसों है उनको स्रोल करते हैं टाइप ठाट हो नहीं मैंने क्यूसंस का बनाया है जो आप देगें काफी टीचन गौल अलग तरही की से बताते हैं लेकिन मैं दो टाइप के साफ से हाथ पे इसमें इसमें भी घर रहाता हूँ अब फर्जी चेप्र रहे से तो ही फिर भी आपको पढ़ना चाहिए मुझे तो आथा है अच्छे से अब नेक्ट टाइम है थार्ड नम्बर का इसमें ओली क्यूसंस होंगे लिख लो आप क्यूसंस तो फिर्ष्ट क्यूसंस है आप है एस माइनस 5X प्लस 6 मुल्टिप्लाई मुल्टिप्लाई है एस स्कॉयर माइनस 6X प्लस 5 ग्रेटर ने जीरो तो आप है मस बना लो क्या फैक्टर यह एस स्कॉयर माइनस 6X 5X माइनस 6 ग्रेटर ने जीरो बन गए X माइनस 3 माइनस 2 को बन एक्स माइनस 3 सिंपल से आप जैसे प्रक्टिस करोगे आपको भी आजाएंगे X माइनस 5 जैसे X पॉमल नहीं है आपे अब ने एक्स आने वाला है माइनस 1 इंटू तो यहाँ पर एक मिश्टेक हो गई है इसमें मिश्टेक क्या होई है मिश्टेक होई है अपनी सिंपल सी है यह यहाँ पर 5 चीए यहाँ पर हो गएगा यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर मिश्टेक यहाँ पर 5 आना चाहे था तो यहाँ पर X-5 को जा लाए है ग्रेटरेंग जीरो तो X-2, X-3, X-1, X-5 अपका 2 वे 0 शेक बर करके नम लाइन पर पुट कर सकते हो, तो Xपराबर 1 पह गया, 2 आगया, 3 आगया, और 5 आगया, तरह पह गया, तरह बाँ डाल दो, यह पोजटीव माइनस सिर्फ, पोजटीव नेट सिर्फ बर कर सकते हो, तो यहां पर चेप पोजिटिव तो माइनस इंफिनिटेट हो वन योनियन तो से थ्री योनियन फाइब से इंफिनिटी यहां पर आगा है फाइनल आंसर तो आप इसे नौट कर सकते हो अब इसी टाइप में जो अगरा क्यूसन है अब लग में आपन देखते हैं इस टाइप में होनी कुसे तो दौति करा आथा हो अपन 4 नौर का टाइप इसके लेए उसके आपको 3x²-7x-4 3x²-7x-4 greater than equal to 0 अब आनी अच्छी वाली बात अच्छी वाली बात क्या है यहाँ पर अब ही अपन को यहाँ पर क्या रहा है x² यहाँ यहाँ पर सबसे पहले यह चेक करें कि यहाँ पर जो इसके factor बन रहे हैं नहीं तो factor बन रहे हैं नहीं यह चेक करेंगे सबसे पहले factor बन रहे हैं नहीं तो अपने इसके देखते हैं क्या होता है इसमें 3x²-7x-4 इसके factor चेक करता हूं चार्थ कि अब 12 बन रहा है बहुत ऊजी बन रहा है 3x²-4x-3x-4 greater than equal to 0 3 यहाँ पर x-4 आगया तो 3x-4 आगया minus 3 common आगया यहाँ पर x-4 आगया तो 3x-4 greater than equal to 0 यहाँ पर x- यहाँ पर क्या आ रहा है बच्छर common बता आपके नहीं रहा है x-1 into 3x-4 greater than equal to 0 यहाँ से नपर लायन पर पुट करता x-1 और x-1 3y4, 4y3 4y3 आगया आएगा number 9 यह डाल दो यह plus यह minus और यह plus तो plus के लिखने लिख दो x-1 पर लोग फ्लो minus infinity to 1 union 4 by 3 to infinity यह जो कि अपना आप सब दल्स मना जाएगा तो यहाँ पर यहाँ आगया नहीं यह greater than equal equal to 0 यहाँ सकता है इसका मतलब included value यह value include है इस method में तो यह बात एकदम सही होगी जब आपन बड़ा कोश्टक लगाएंगे अब आपन आगे देखते है 4 type जिसमें आपन जो double यहाँ power 2 आजाए even अने तो क्या करेंगे old आजाए तो क्या करेंगे तो मैं वो बतातू आप type number 4 type number 4 का क्या है कि repeated linear factor क्या है repeated linear factor अब linear factor repeated हो रहा है तो क्या करते है तो आपन टाइम को ना वेश्ट करते हो यह आपे देखते हैं सीधा एक्जाम्पल एक्जाम्पल क्या है x-1 into x-3 into x-1 x-1 का 4Q greater than 0 यह यह एक्जाम्पल तो अपन देखते हैं इसे ठीक है तो अपन इसको लिख लेंगे x-1 अब एक बात आप इजे प्लीज note कर सकते हो कहाँ copy की जो first line हाती है उससे उपर इतनी जगए आपती है उसमें आप यह बात note करें कि जब भी old power आए old power तो जो मैंने तरंग बताई है वो no change होगी यानि वो उसी में चलेगी और even आता ही even power तो तरंग change तरंग change तरंग change रहेगी old नहीं होगी तो यहां पर x-1 तो सीथे इसको number line पे पुट लेते है x1 और 1 minus 3 खीग है तो number line सीथी आने दो अपड़ को किसे ने मतलब नहीं है जब भी even power हो तो even power इसके solution आने वाला है plus minus plus minus तो यहां से सीथा आने वाला है x2 minus 3 2 minus 1 union 1 से infinity यह सीथा आन्सोरा गया तो अपने यहां पर नेक्स जो कुशन है नेक्स कुशन का पर इंट्रेंश्टिंग है क्योंकि उसमें तरण भी बद लेगी तो देखते हैं किस टाइप से करते हैं उसको अब नेक्स जोशन आप यहां पर नोट करें नेक्स जोशन है यहां पर कि x इंटो x plus 6 x इंटो x plus 6 इंटो x plus 2 का होल इसको है इंटो x minus 3 greater than 0 greater than 0 तो अपन यहां पर simple सा x वड़ावर 0 आ गया x वड़ावर minus 6 आ गया x वड़ावर minus 2 आ गया x वड़ावर 3 आ गया अब इससे सीधर number line पर put करेंगे x वड़ावर 0 यहां पर 3 यहां पर ओला minus 3 minus 2 यहां पर होगा minus 6 होगा अब यहां पर यह देखो कि even power आ रही है 2, 4, 6, 8, 9, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 यह जो जितने भी even value होती है वहां पर जो तरहन होगी तो यहां पर x वड़ावर minus 2 पर तरहन आ गया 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 minus 2 पर जैसे ही आई तो उपर को वहां पर जैर्ज कर देना है खीक है तो यहां पर plus minus plus plus minus उपर और यहां पर सारे plus आएगी तो यहां पर आपन सीधा answer लिखेंगे minus 6 2 minus 2 सीधा 0 लिख ले union 3 to infinity अब यहां पर यह एक mistake होई mistake क्या होई कि यहां पर minus 2 जैसे ही यहां पर put करते है minus 2 इन दो लों के बीच में है minus 2 जैसे ही हां पर put करेंगे तो यह expression 0 आ जाया यह जोंकि गल्द हो जाया इसलिए minus कर देंगे अपन minus 2 यह बात एदम सही है ठीक है अब चाहिए कुछ भी रख के आप देख सकते हो यानि इसके अलावा इसमें जो है वो कुछ भी रख के देख सकते हो यह expression हमेशा सही होने वाला है अब अपना तो next है next है rationalize inequalities क्योंकि यह काफी जड़े काम आने वाला है ठीक है 11 क्लास में बोर्ड एक्जाम होंगे rational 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 inequalities in inequalities rational inequalities तो अपने सब क्योंस सरी start करते हैं क्योंस सरी x-1 into x-2 into x-3 अपों x-4 into x-5 greater than equal to 0 काफे बोटाइट किसन है students इसका answer सीज़ आपन लंबान लाइन पर पुड़ कर सकते हैं 1 2 3 4 5 बस सीज़ तरंग आने दो तरंग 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 इसके अफिर इस अपने आपी नेगे आने पुझे आपने को छी पुझे टिव अपने को क्या ले ना पुझे आप सा। तो माइनस इंफिनिट यह पोजिटिव है तो वन तो टू आएगा उनियन वन टू आएगा योटिन थ्री से फौर आएगा यूनियन फाइट से इंफिनिटी आएगा अब वो सब्सक्राइट जो बात यहां रखनी है तो अब आप सोच रहोंगे कि सब यहां पर तुम भूर रख दो जीरो जाएगा जीरो कभी नहीं होगा क्योंकि इंफिनिटी होता है तो यहां पर रख तो यह एक्सपरेशन जीरो आजाएगा तू रख देंगे तो भी एक्सपरेशन जीरो आएगा तो यह सोलुशन इंदम इसका सही होगा तो आप यह जरूर यहां रखें बढ़े वैश्चोंगे कोश्ट के बारे में अब तो नेक्स्ट उसन होने वाला है वो अभी काफ़ इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्यूसर है काफी अच्छा क्यूसर नहीं है लिख वाथ विसंग अ कि अच्छा करवा तो आए एक्सेपावर थ्री एक्सेपावर थ्री इंटो टू एक्स माइनस थ्री का होल स्कूर इंटो एक्स माइनस फोर का होल स्कूर अपोन एक्स माइनस थ्री की पावर थ्री इंटो थ्री एक्स माइनस एट की पावर फोर ओके स्टोडेंट तो यह दे रखा है और यह लेजर इक्वल टू दे रखा है जिलो तो यह एक्स पावर जिलो आ गया तो एक अगया थ्री व 50-3 वाइट ऐफ गम है 3 3 अब सीदा कि अवल्य बना लू बना लिया तो या आप कुछ नेगेटिवव्या लेनी किनकी शेल्व लें जीडियो यूनियन थ्री से फॉर तो अपने को क्या करना था इस पूरेंड यहां पर क्या करना है जो अपने मिश्टेक कर दी अपने सीज़ा इसका आमसर लिख दिया तो यह मिश्टेक मेरे से कापी बार हुई है और दुबादा भी हो गई है तो मिश्टे को पर सुदार थे हैं मैंने क्या बताया था जहां पे भी इवन पावर आ गया है वहां पे यह जो तरह है सीधी ने जाकर वापस स्थेशन हो जाती है तो दुबाद से अब फृट करते है जीरो थे वाइट गूओ प्ली एक भाइट थी थी एंड फॉर सब्सक्राइब यह बार नेकले जाए ज़्ट फ्रोड पे इवन फावर तो यह तरम दूज जोगी ठीक है और पावर तो सीधा जाएगी एट नौए ठ पर तो आपस वैसे आई त्री वाइट पर भी कहें जीरो पर यह जाए जैसे पूरी वैलू आगी अपनों देखना है जीरो यहां पर लग दिये एक्स व्रावज जीरो को यहां पर जीरो हो जाएगा तो किससे स्कूर करेंगे जैसे ने कोई जो नेक्स aux ओन समें डिस्कस होंगे अब होना जो next question है next question है x-1 का whole square x-1 का whole square into x plus 3 x plus 1 का whole u upon x e power 4 into x-2 less than zero तो यहां से x वड़ावर बना गया x-1 आ गया x वड़ावर 0 आ गया x वड़ावर 2 आ गया तो अब इंको number line पर put कर लो number line पर put कर रहे number line पर put कर दें eight दो minus eight तो यहां पर x की power one पर power क्या है इस पर पावर है, x पर है, 4, तो 1 पर यह लो, 1 पर नो चैंज, 0 पर नो चैंज, यह लोगा है, तो अपर नेगिटिव यह नहीं है, तो x लोग पर है, आप नेगिटिव यह नीचे वाला पाट आ जाएगा, माइनस बन्ट तू अब देख लो किसको अढ़क करना है माइनस बन को एड़ करना है क्या SaaS तो दूसा को नहीं नहीं है अब अपने ऑप है एक्मिक फिस करते हुए हुए Do an inequality कि क्योषण करते हैं, फिर जम next class होगी उसमें आपन देखेंगे कि J-Mans के 2 क्योषण किस टाइब या बैं सोल करेंगे हम ठीक है तो आपन next class में मिलेंगे, अब उससे पहले आपको में double inequality का एक क्योषण हटा देता हूँ, लिक लो double inequalities डबल इन इक्वारिटीज डबल इन इक्वारिटीज का पहले एक एक्वेस्ट करों आपको क्योंकि आपको से में समझ में जाएगा अब इसमें कुछ नहीं है बच्चो इसमें ओनली है कि दो इन इक्वारिटीज तो अब आपको दो बार उसे सोल करना पड़ेगा अब दोरों पर कैसे सोल करेंगे वह देखिए एक तो अपना यह वाला अपने पर कामों खुद ही समझ में जाएगी क्या करने इसमां एक पार्ट तो ही हो गया उस-वक से ऑंदी बॉड़्य हरो आएंगे उनका यह प्रम्शरों खना सोर करते हैं औस इद सोल कटे और न जो आंज्राव वह इतर सोल खरते हैं तो उपन देखते हो यह हो गया 3x square minus 7x plus 8 less than equals to 2x square plus 2 यह इदब जाके multiply हो जाएगा तो 3x square minus 7x plus 6 less than equal to 0 आप इसे sort करके देखिए यही आने वाला है तो x square minus 6 तो यह होगा x square minus 6x minus x plus 6 less than 0 यहां फिर कोमल लोगे x minus 6 into minus 1 into x minus 6 less than 0 और अपना जो आगे से sort करें वो कैसे होगा देखो यह होगा x minus 1 यहां पर कोमल यह आ गया एक रोट और x minus 6 यह रोट के आगे तो दोनों नहीं देना आगे तो इसका मतलब यहां से जो वैलू आने वाली है वह आने वाली है यह तो 1 और 6 तो यहां पर number line जैसे पूट करें आप उनको लेतन लेना है तो 126 होगा है इस नांसर यह आने वाला है क्योंकि 1 पे यह वैलू आएगी तो 3x square minus 7x plus 8 greater than x square plus 1 तो यहां एगा 2x square minus 7x 2x square minus 7x minus 7 greater than 0 अब greater than 0 आगया तो a positive and d negative देख लेते हैं यहां पर a positive and d के value देख लेते हैं b square minus 4ac b square minus 4 into minus 7 into 2 तो यहां पर positive value आने वाली है इसका मतलब यह बाद गल है ठीक है तो यहां पर इसका solution आने वाला है solution होगा solution क्या होगा students यहां पर solution इसका होगा x square यह होगा solution यहां पर a positive है और d क्या है d यहां ने सोरी यहां पर गलती होगी यह plus है तो यहां पर गलती होगा तो d negative आ जाएगा ठीक है यह जलती थोड़ा comment box में बताये कर रहा है तो यह अगर negative आ गया है तो इसका मतलब यह एक बिल्कुट बात सही है x move to r आने बात है ठीक है यहां पर y1 always positive आना है 4R x move to r जो कि मैंने आपको पहले बता चुकर हूँ यह बात आप please not दोबारा कर सकते हो यह यहां पर x wrong to r आ रहा है और x wrong to 126 आ रहा है तो इसका intersection क्या आने वाला है basically x wrong to r way 126 भी है तो अपन का जो answer आने वाला है वो आने वाला है x wrong to 126 यह जो यह हो गए गम right answer तो आप प्लीज इसे note करें तो यहां पर इसका answer हो गया इसके साथ अपनी class सभावत होती है अपने next class में इसके बेस पर आगे jman's पर अपने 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 वाला है